Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन। और जब 100% कहा जाता है ना, तो इसका मतलब ये नहीं कि दो चैप्टर के बाद आपको किसी भी तरीके का पेड सब्सक्रिप्शन लेना है। Magnet brains पर आपको CBSE, state board, Hindi medium, English medium, NTSE या ओलंपियाड या बहुत सारे फेमस राइटर्स के बुक का सॉल्यूशन ही क्यों ना हो, सब कुछ मिलता है 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। वेल, हम शुरू करने जा रहे हैं class 6 का Science सब्जेक्ट। इस सब्जेक्ट के ऑलरेडी हमने बहुत सारे चैप्टर्स पढ़ लिए हैं, जिन्हें आप देख सकते हैं इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक प्लेलिस्ट दी हुई है जिसमें आपको Science के सारे के सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे। हमने शुरुआत करी थी चैप्टर नंबर 12 की, जिसका नाम है Electricity and Circuits. इस चैप्टर में हमने सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ लिया है। एक बार क्विक रिवीजन आपका करवा देती हूँ। क्यों करवा रही हूँ? क्योंकि अब हम क्या करने जा रहे हैं, NCERT solution. तो हमें अगर एक बार रिवीजन कर लेंगे तो सॉल्यूशन जल्दी जल्दी हमसे बनेगा और हमें याद भी रहेगा। ठीक है, तो भाई हमने क्या क्या पढ़ा था? तो हमने पढ़ा था कि Electricity कहाँ से बनती है। तो हमें पता चला कि भाई पावर प्लांट्स जैसी कोई चीज़ होती है, पावर जनरेशन स्टेशंस होते हैं, वहाँ से वो पावर प्लांट पे आती है। पावर प्लांट से होते हुए ये हमारे ट्रांसमिशन लाइन, अब ट्रांसमिशन लाइन क्या होती है? जस्ट जब आप हाईवे पे जाते हो तो आप देखते हो कि बड़ी बड़ी सी ट्रांसमिशन लाइन आपको ऊपर की तरफ दिखती है, 3 वायर्स इसमें लगते हैं। ठीक है, तो वो ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू ये हमारे शहरों तक और शहर से हमारे घर तक आती है। ठीक है, अब आ गई हमारे घर में, अब इसका यूज क्या है? तो हमारे घर के जितने भी अप्लायंसेज हैं वो सभी Electricity पर चलते हैं। अब कुछ ऐसे अप्लायंसेज होते हैं जिनको हम मेन सप्लाई से नहीं यूज़ करते, जैसे कि रिमोट हो गया या आपका वीडियो गेम है या फिर आपका जो भी टॉय है, वो उन सभी को Electricity की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन हम मेन सप्लाई से नहीं लेते। तो Electricity को लेने के हमें समझ में आया कि भाई दो तरीके हैं, एक तो या तो हम मेन सप्लाई से Electricity को ले लें या फिर हम बैटरीज का यूज़ करें। ठीक है, तो मेन सप्लाई से कैसे आती है आपकी पावर और वो कितने प्रकार की होती है, कितने टाइप्स की होती है, ये सब बातें थोड़ी आगे की क्लास के लिए हमने छोड़ दी थी। और अभी हमने सिर्फ ये जाना था कि जो सेल है ये कैसे काम करती है। तो हमें समझ में आया कि भाई सेल में ना एक्चुअल में दो पॉइंट होते हैं, ऊपर और नीचे, जिनको उसका टर्मिनल कहा जाता है। जो एक टर्मिनल होता है जो थोड़ा सा कैप के समान उठा हुआ रहता है उसे पॉजिटिव टर्मिनल कहा जाता है, और जो नीचे का फ्लैट होता है डिस्क के समान जो दिखता है वो जो आपका टर्मिनल है वो एक नेगेटिव टर्मिनल होता है। तो ये दोनों चीज़ें हमने ऑलरेडी हमारे प्रीवियस कुछ वीडियोस में कंप्लीट कर ली। फिर हमने ये जाना कि भाई बैटरी के अंदर या सेल के अंदर बेसिकली होता क्या है। तो सेल के अंदर एक केमिकल भरा होता है जो कि Electricity में कन्वर्ट होता है। मतलब बेसिकली सेल जो है ये केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है, और वही इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूज हम हमारे टॉय में, रिमोट में या फिर हमारे फ़ोन में करते हैं, क्योंकि फ़ोन भी बैटरी ऑपरेटेड होता है। फ़ोन के अंदर आप अंदर देखा होगा, पहले अपन को ज़्यादा देखने को मिलता है, आजकल तो इनबिल्ट होती है।
इनके अंदर बैटरीज होती हैं, ठीक है। अब इसके अलावा हमने जाना कि इलेक्ट्रिकल सर्किट क्या होता है। तो उससे पहले हमने पढ़ा था कि स्विच क्या होता है। तो आपके घर में आपने स्विचेस देखे होंगे कि ऑन ऑफ आप जब करते हो स्विच को, उसी के कारण Electricity जो है वो आपके अलग-अलग अप्लायंसेस तक, जैसे कि जैसे ही आप स्विच को ऑन करते हो तो करंट आपके फैन तक पहुंचता है, मतलब Electricity फैन तक पहुंचती है और वो चल जाता है। जैसे ही आप स्विच को ऑफ करते हो तो करंट बहना बंद हो जाता है। तो किसी भी सर्किट को चालू या बंद करने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? स्विच की। अब इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है? एक क्लोज्ड लूप होता है, ठीक है। क्लोज्ड लूप मतलब कि जिसमें कि जो आपका करंट है वो आसानी से बह जाएगा, और करंट हमेशा एक क्लोज्ड पाथ में या फिर क्लोज्ड लूप में बहता है, ये बात हमने जानी थी, ठीक है। तो क्लोज्ड एक पूरा का पूरा बंद एक परिपथ जिसको बोलते हैं हिंदी में, या फिर सर्किट जो कहीं से भी ओपन ना हो, उसमें एक सोर्स लगा हो, मतलब कि जहां से हमें Electricity मिल रही है, सोर्स मतलब कि सेल लगा हो, एक लोड लगा हो, लोड मतलब कि आपको बताया था मैंने कि अप्लायंसेस आपके जो भी आप उस बैटरी का यूज करके बना रहे हो और उसमें एक स्विच होता है। इन सारी चीज़ों से आपका सर्किट बनेगा और सर्किट को कंप्लीट करने के लिए, सर्किट को लूप बनाने के लिए हमें कंडक्टिंग वायर्स की जरूरत पड़ती है। तो फिर हमने जाना कि कंडक्टर्स क्या होते हैं और इंसुलेटर्स क्या होते हैं। तो हमें समझ में आया कि भाई कंडक्टर वो सारी चीजें जो कि Electricity को कंडक्ट करते हैं, Electricity को अपने अंदर से जाने देते हैं, वो सभी हमारे कंडक्टर्स कहलाते हैं। और इंसुलेटर्स का मतलब जाना जाए तो इंसुलेटर वो सारी चीजें जो कि अपने अंदर से Electricity को पास नहीं करते। अब कंडक्टर के एग्जाम्पल कौन-कौन से थे? तो कंडक्टर्स के एग्जाम्पल था आपका एल्यूमिनियम, मेटल जितने भी तरीके का होता है, ह्यूमन बॉडी, अर्थ, ठीक है, ये सभी आपके Electricity के कंडक्टर्स हैं। और अगर मैं बात करूं इंसुलेटर्स की, तो इंसुलेटर्स क्या होते हैं? इंसुलेटर होते हैं वुड, ठीक है, प्लास्टिक, स्टोन, ये सारी चीजें आपके, या फिर आपका वूल है ना, आपके जो कपड़े होते हैं, वुलन मटेरियल जो होता है, ये सभी Electricity के इंसुलेटर्स होते हैं, मतलब कि Electricity को अपने अंदर से पास नहीं होने देते, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने सीख ली थी कि कंडक्टर क्या है, इंसुलेटर्स क्या है, सर्किट क्या होता है, सेल क्या होता है, ये सारी चीजें हमने थोड़ी-थोड़ी सी जान ली। अब पूरा रिवीजन मैंने आपको करवा दिया है। अब किसकी बारी आती है? तो अब बारी आती है सॉल्यूशन करने की। तो चलिए इस रिवीजन के बाद देखते हैं कि पहला हमारा क्वेश्चन क्या हमसे पूछा जा रहा है। तो भाई पहला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, फिल इन द ब्लैंक्स है। आपसे क्या पूछा हुआ है? पहला है a device that is used to break an electric circuit is called. अब ब्रेक, ब्रेक करना मतलब कि तोड़ना। अब इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है, कुछ इस तरह से बता रही हूं मैं आपको डिजाइन करके। आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि इलेक्ट्रिक सर्किट में एक सेल होता है, ठीक है, एक स्विच होता है, ओके, एंड एक यहाँ पर लोड होता है। लोड मतलब कि आपका बल्ब होता है, है ना, बल्ब। क्लियर हो गया।
अब अगर इस कंडीशन में देखा जाए तो आपका सर्किट कैसा है, क्या ये क्लोज्ड सर्किट है? नहीं, ये यहाँ से ओपन है, ठीक है। तो इसका मतलब कि ये कौन ओपन कर रहा है इसको, ये जो स्विच है ये इसे ओपन करने का काम कर रहा है, ठीक है। तो दैट मीन्स कि ये जो स्विच है ये आपके सर्किट को ब्रेक कर रहा है। ब्रेक मतलब कि पहले आपका सर्किट कैसा होना चाहिए था, एक पूरा क्लोज्ड पाथ होना चाहिए था, क्लोज्ड लूप होना चाहिए था, लेकिन बीच में आपने यहाँ पर क्या लगा दिया, यहाँ पर आपने लगा दिया स्विच। तो या तो वो सर्किट को ब्रेक करेगा या फिर वो सर्किट को कंप्लीट करेगा, ठीक है। तो एक ऐसी चीज जो कि आपके सर्किट को ब्रेक करने का काम करती है, या फिर हम कहें कि आपके क्लोज्ड लूप को ओपन कर देता है, वो कौन सा डिवाइस होता है, उसे क्या कहा जाता है? तो वो क्या होता है, वो होता है स्विच, ठीक है। क्योंकि स्विच के कारण हम सर्किट को क्या कर देते हैं, ब्रेक कर देते हैं, मतलब कि उसे बीच में से खोल देते हैं, ठीक है। अब ये जो इलेक्ट्रिक सर्किट है आपके घर में जो लगा हुआ होता है, ये तो भाई अलग-अलग थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स डिजाइन का होता है। हम समझने के लिए बस इतना समझ सकते हैं कि जैसे एक बंद पूरा एक सर्किट है जिसमें से करंट आसानी से यहाँ से यहाँ पूरे आसानी से फ्लो कर सकता है, लेकिन अगर उसको बीच में से तोड़ दिया जाए, यहाँ से खोल दिया जाए, तो फिर करंट नहीं बह पाएगा। और यही काम हमारे स्विच को करना होता है कि जब भाई करंट बहेगा तो फैन चलेगा, हमें फैन को बंद करना है तो क्या करना पड़ेगा, करंट का बहना रोकना पड़ेगा। तो उसके लिए हमने किसका यूज किया, उसके लिए हमने स्विच का यूज किया, ठीक है। तो स्विच क्या करता है, स्विच एक तरीके का डिवाइस होता है जो कि आपके इलेक्ट्रिक सर्किट को ब्रेक करेगा या फिर ओपन करने का काम करता है। अब बारी आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहां से समझ में आ गया हमें कि यहाँ पे आंसर क्या होना चाहिए था, स्विच, ठीक है। अब है an electric cell has dash terminals. अब टर्मिनल्स क्या होते हैं, जैसे हमारे दो हाथ होते हैं उसी तरीके से इलेक्ट्रिक सेल के भी दो सिरे होते हैं, दो टर्मिनल्स होते हैं, दो हाथ होते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कि जो आपका सेल है वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। ऊपर का थोड़ा हिस्सा कैप के समान उठा हुआ रहता है, ये कहलाता है उसका पॉजिटिव टर्मिनल, और नीचे का ये जो हिस्सा है वो डिस्क के जैसा होता है जो कि होता है उसका नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। अब अगर आपको इसको किसी भी डिवाइस से अटैच करना है तो आप कैसे अटैच करोगे? हमेशा याद रखो कि जब भी आपको इसको किसी भी चीज़ में डालना होता है तो हर चीज़ में जिसमें कि बैटरी या सेल का यूज़ हो रहा होता है, जैसे आपका रिमोट ही क्यों ना हो, तो उसमें क्या लिखा होगा, पॉजिटिव लिखा होगा और नेगेटिव लिखा होगा। तो आपको इसका पॉजिटिव किससे जोड़ना है, नेगेटिव से, और नेगेटिव को पॉजिटिव से। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि क्या बताया था मैंने आपको, पॉजिटिव और पॉजिटिव एक दूसरे को रिपेल कर देते हैं, हटा देते हैं, दूर करते हैं, ठीक है, और नेगेटिव नेगेटिव भी एक दूसरे को हटाते हैं।
इसलिए जब भी आप सेल का यूज करो तो आपको क्या बात याद रखनी है, आपको याद रखना है कि पॉजिटिव को हमेशा नेगेटिव साइड में लगाओ और नेगेटिव को हमेशा पॉजिटिव साइड में आपको लगाना है। ठीक है, तो भाई अभी अपन वापस क्वेश्चन पे आ जाते हैं। थोड़ी एक्स्ट्रा चीजें भी हमने जान ली कि अब पूछा था कि इलेक्ट्रिक सेल में कितने टर्मिनल्स होते हैं, तो यहाँ से आपको दिख रहे हैं इलेक्ट्रिक सेल में एक होता है पॉजिटिव, एक होता है नेगेटिव, मतलब कि इसमें कितने टर्मिनल्स होते हैं, इलेक्ट्रिक सेल के अंदर दो टर्मिनल्स होते हैं। ठीक है, टू टर्मिनल्स। क्लियर हो गया। तो भाई यहाँ से ये जो दोनों ऑप्शंस थे कि स्विच क्या होता है जो कि ऑन ऑफ करने का काम करेगा, या हम कहें कि सर्किट को क्लोज्ड या ओपन करने का काम कहे, करेगा, या ये भी कह सकते हो आप कि वो सर्किट को ब्रेक करने का काम करता है। और इलेक्ट्रिक सेल एक ऐसी चीज है जिसमें कि दो टर्मिनल्स होते हैं। क्लियर हुआ? चलिए तो यहाँ से हम इस क्वेश्चन को करते हैं खत्म और आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये आंसर्स थे switch and to. Next is mark true और false for the following statements. आपको ट्रू एंड फॉल्स बताना है कि ये जो स्टेटमेंट्स आपको यहाँ पर रिटर्न है they are right और wrong. So first is electric current can flow through metals. ठीक है, first one is electric current can flow through metals. Is that true? Yes, electric current can flow through metals. जो इलेक्ट्रिक करंट है वो मेटल्स के थ्रू फ्लो कर सकता है। अब मेटल्स का मतलब क्या होता है, जितने भी आपके मेटल हैं लाइक, uh, कॉपर है, एल्यूमिनियम, सिल्वर, गोल्ड, ये सभी हमारे मेटल्स होते हैं जिनके थ्रू हमारा अगर करंट पास करेगा तो वो उसे करंट पास करने देंगे। इसी कारण से जो हमारे इलेक्ट्रिक वायर्स होते हैं, आपने देखा होगा उसमें मेटल के पतले पतले से वायर होते हैं, कॉपर का या एल्यूमिनियम का, किसी का भी वो मटेरियल हो सकता है। सबसे ज्यादा कॉपर का यूज किया जाता है। कॉपर का इसलिए यूज होता है क्योंकि उसकी बहुत सारी अच्छी प्रॉपर्टीज होती है जो उसको बेस्ट कंडक्टर बनाती है। ठीक है, साथ ही साथ उसकी कॉस्ट भी इफेक्टिव होती है। अगर गोल्ड और सिल्वर का यूज करोगे तो कितना महँगा पड़ेगा बताओ, है ना। तो इसीलिए electric current can flow through metals, तो यस, जो इलेक्ट्रिक करंट है वो मेटल्स के थ्रू फ्लो कर सकता है। हमने कैसे एग्जाम्पल देखा, हमने कैसे जाना, हमें क्या सबूत है इसका, तो हमारे घर में जितने भी वायरिंग्स होती हैं उन वायर के अंदर ऊपर भले ही प्लास्टिक का कवर हो, लेकिन अंदर क्या होता है, अंदर मेटल के पतले पतले वायर्स ही होते हैं। और ऊपर प्लास्टिक का कवर क्यों लगाया जाता है, इस बात को भी याद दिला दूँ, इसलिए करा जाता है क्योंकि प्लास्टिक इंसुलेटर है, अंदर जो भी करंट बह रहा है वायर से वो उसे ऊपर नहीं आने देगा। और अगर आप वायर को छूते भी हैं, आप उसे टच भी करते हैं, तो जो शॉक है वो आपको नहीं लगेगा। ठीक है, तो yes, electric current can flow through metals is false और ट्रू, तो ये ट्रू है।
अब instead of metal wires a jute string can be used to make a circuit. ठीक है, अगर हमें सर्किट बनाना है तो हम मेटल के वायर्स की जगह जूट जो होता है उसकी स्ट्रिंग का यूज कर सकते हैं क्या? जी नहीं, ये बिल्कुल सरासर गलत है। हमें हमेशा मेटल्स के वायर को ही यूज करना पड़ेगा क्योंकि ये कंडक्टर है। जूट जो होगा वो क्या होगा, एक तरीके का आपका वूल है, एक तरीके का फाइबर है, तो इसके थ्रू तो बिल्कुल भी करंट आपका पास नहीं कर सकता। ठीक है, तो इंसुलेटर्स कौन-कौन से होते हैं, इसी बात से आपको याद दिला दूं, जूट क्या है, एक तरीके का एक इंसुलेटर है। ठीक है, इंसुलेटर्स क्या होते हैं, glass, plastic, ceramic, rubber, paper, fabric, wood, wool, cork, ये सब चीजें क्या होती है आपकी, ये सारी की सारी चीजें इंसुलेटर होती है। और जूट भी, जूट की मदद से भी हम हमारे फैब्रिक्स बनाते हैं। ठीक है, इसीलिए जूट क्या हो, एक इंसुलेटर है और उससे हमारा जो करंट है वो बिल्कुल भी फ्लो नहीं कर पाएगा। क्लियर हो गई आपको ये बात? चलो अब electric current can pass through a sheet of thermocol. अब ये पूछ रहे हैं कि चलिए ठीक है, आपने बोला कि जूट भी एक इंसुलेटर है, उससे करंट नहीं पास कर सकता, क्या इलेक्ट्रिक करंट हमारे थर्माकोल से पास हो सकता है? तो याद करिए मैंने आपको करवाई थी एक एक्टिविटी जिसके ऊपर हमने एक सेल रखा था, ठीक है, थर्माकोल लिया था और उसके ऊपर हमने सेल को रखा था और नेल्स को रखा था, मेटल आयरन नेल को रखा और वायर को उससे कनेक्ट किया, बीच में सेफ्टी पिन रखी, एक बल्ब लगाया था, तो सारी चीज़ें रन कर रही थी। लेकिन जब आपने थर्माकोल को टेस्ट किया तो उसमें करंट नहीं प्रोड्यूस हो रहा था, करंट नहीं जा रहा था, इसलिए हमने ये सारा सर्किट थर्माकोल के ऊपर रखा था, क्योंकि थर्माकोल क्या होता है, थर्माकोल जो है वो एक इंसुलेटर होता है, उसके अंदर से करंट नहीं फ्लो कर सकता। या मतलब कि ये है कि अगर आपने करंट वाली कोई चीज़ थर्माकोल के ऊपर रखी हुई है तो वो करंट थर्माकोल पर नहीं आता है, आप उसे टच कर सकते हैं। ठीक है, तो electric current can pass through a sheet of thermocol, तो जी नहीं, इलेक्ट्रिक करंट कभी भी थर्माकोल से पास नहीं होगा। और क्यों नहीं होगा इसका कारण मैंने आपको समझा दिया है, क्योंकि थर्माकोल एक तरीके का <coughs> इंसुलेटर होता है। ठीक है, तो भाई यहाँ से हम सीख गए हैं कि इलेक्ट्रिक करंट मेटल से इसलिए जाता है क्योंकि मेटल हमारा क्या है, मेटल हमारा कंडक्टर है। ठीक है, ये जो मेटल वायर है उसकी जगह अगर आप जूट स्ट्रिंग का यूज करोगे तो सर्किट नहीं बन सकता, क्योंकि ये क्या है, ये एक इंसुलेटर है। ठीक है, एंड अगेन इलेक्ट्रिक करंट हमारे थर्माकोल से इसलिए पास नहीं हो सकता क्योंकि ये भी क्या है, ये भी एक इंसुलेटर है। क्लियर हो गया? चलिए, तो यहाँ से ये हमने खत्म किया हमारा ट्रू एंड फॉल्स, और क्यों इसका रीजन था ये भी हमने आपको यहाँ पर समझा दिया, और ये रहे इसके आंसर्स। अब आगे चलेंगे। Explain why bulb would not glow in the arrangement shown in the figure 12.13। अब जरा फिगर को सबसे पहले तो आप ध्यान से देख लीजिए। अब ये आपसे कह रहे हैं कि यहाँ पे आपका बल्ब ग्लो क्यों नहीं कर पा रहा है। अब इस फिगर को अगर अपन ध्यान से देखें, पहले इसकी स्टडी करें, तो यहाँ पे लगा हुआ है हमारा सेल, ठीक है। अब अगर किसी भी चीज को मुझे कनेक्ट करना है तो मैं क्या करूंगी, यहाँ पर एक वायर को लगाऊंगी और एक वायर को यहाँ पर लगाऊंगी, ठीक है। अच्छी तरीके से कनेक्ट कर देंगे रबर बैंड की मदद से, ठीक। तो हमने ये दोनों चीज की हुई है, यहाँ पर भी वायर लगा हुआ है, यहाँ पर भी वायर लगा हुआ है, ठीक है। अब क्या करना पड़ेगा नेक्स्ट, अगर बल्ब को ग्लो करवाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक वायर को इसके इस टर्मिनल से कनेक्ट करना पड़ेगा और एक वायर को उसके नीचे वाले टर्मिनल से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो हमने कर दिया, यहाँ पर एक वायर को यहाँ से कनेक्ट कर दिया और ये जो दूसरा वायर था जिसको उसके दूसरे टर्मिनल से कनेक्ट होना था उसको हमने डायरेक्ट ना करके बीच में रख दिया एक नाइफ। क्या रखा हुआ है, ये नाइफ रखा हुआ है, ठीक है। अब इस नाइफ में हमने एक साइड तो मेटल था लेकिन दूसरे साइड पर ये क्या है, वुड है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, मेटल है। तो क्या होगा कि यहाँ से अपन ने इसको जोड़ा और यहाँ से कनेक्ट जब करा और जब हमने जैसे ही सेल से कनेक्ट किया तो देख रहे हैं हम कि हमारा बल्ब नहीं जल पा रहा है। क्यों नहीं जल पा रहा है? क्योंकि चलिए मान लीजिए कि करंट यहाँ से गया, यहाँ गया, यहाँ गया, अब आगे क्या आ गया है, वुड आ गया है। और वुड क्या होता है, वुड होता है इंसुलेटर। इंसुलेटर का मतलब क्या होता है, जिसके थ्रू करंट नहीं जाएगा। तो भाई अब करंट कैसे आगे बढ़ेगा, करंट के सामने तो क्या आ गया, वुड आ गया, वो तो सिर्फ मेटल से जा पाता है, वुड से जा ही नहीं पाएगा। तो इसका मतलब कि इस कंडीशन में सर्किट हमारा इनकम्प्लीट हो गया क्योंकि करंट बल्ब तक पहुंच ही नहीं पा रहा है, इसी कारण से बल्ब नहीं जल पा रहा है, ठीक है। क्यों नहीं जल पा रहा है? क्योंकि बीच में ये वुड का पीस आ चुका है जो कि कंडक्टर नहीं है, इंसुलेटर है, इसी कारण से हमारा सर्किट इनकम्प्लीट हो चुका है। और इनकम्प्लीट होने के कारण क्योंकि करंट बल्ब तक नहीं पहुंच रहा और बल्ब नहीं जल रहा है, ठीक है। अब इसकी जगह पर अगर वुड की जगह पर यहाँ पर कोई मेटल ही होता, ठीक है, क्या होता, सिर्फ और सिर्फ मेटल, तो क्या करंट यहाँ से निकलता, यहाँ जाता, मेटल्स के थ्रू इस बल्ब में जाता और बल्ब आपका ग्लो कर जाता, ठीक है। लेकिन बीच में हमने लकड़ी लगा दी, वुड लगा दिया, तो कैसे करंट बहेगा, ठीक है। तो भाई आपसे यही पूछा था कि explain why the bulb would not glow in the arrangement. तो अब आपको चीज समझ में आ गई होगी और इसे वर्ड्स में आप किस तरह से लिखेंगे जरा एक बार देख लीजिए। The bulb will, uh, would not glow in the arrangement shown in the figure because the one end of the tester screwdriver is made up of the plastic which does not allow the electric current to flow through it. ठीक है, अब ये यहाँ पर आप इसको ये देख लीजिए कि ध्यान से ये वुड हो चाहे ये प्लास्टिक हो, दोनों ही क्या है, इंसुलेटर्स हैं। यहाँ पर एक टेस्टर लगाया हुआ है, ठीक है। तो ये एंड आपका प्लास्टिक का है, ठीक है, और ये एंड मेटल का है, ठीक है। हमने अभी किसके एग्जाम्पल से समझा, हमने समझा उसे वुड के एग्जाम्पल से। मैंने दोनों चीजें जानबूझ के इंक्लूड करी है कि चाहे नाइफ रखा हो चाहे आपका टेस्टर रखा हुआ हो, इसके थ्रू करंट क्यों नहीं पास करेगा, क्योंकि नाइफ का एंड एक एंड प्लास्टिक या वुड का होता है और टेस्टर का भी एक एंड प्लास्टिक का होता है। क्योंकि प्लास्टिक का इसलिए होता है क्योंकि टेस्टर की मदद से आप ये चेक करते हो कि किसी भी चीज में करंट पास हो रहा है या नहीं, क्योंकि अगर किसी भी चीज में करंट पास होता है तो इसके अंदर लगा हुआ जो लाइट बल्ब है वो ग्लो कर जाता है, है ना। तो हमने यहाँ पर टेस्टर को लगा दिया। अब यहाँ से करंट तो जा रहा था लेकिन इसमें करंट नहीं पास हो पाया। क्यों? क्योंकि यह दूसरा एंड जो था वो प्लास्टिक का बना हुआ था, ठीक है। आई बात समझ में? तो चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं कंप्लीट और पहुंचते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। The com complete the drawing shown in the figure to indicate where the free ends of the two wire should be joined to make the bulb glow. ठीक है, अब आपको बताना है कि किस तरह से हम इसको कनेक्ट करें, ठीक है, ताकि ये जो आपका बल्ब है वो ग्लो कर पाए, ठीक है। चलिए तो अपन देख लेते हैं हमारे पास क्या-क्या है। तो हमारे पास है बल्ब, ठीक है, यहाँ पर मैंने ये बल्ब रख दिया है, ठीक है। हमारे पास है एक सेल, ये हमने सेल बना दिया, ठीक है, और है हमारे पास एक हैंडमेड स्विच, ठीक है। मतलब कि क्या है, हैंडमेड स्विच कैसे बनाओगे, थर्माकोल की आपको शीट लेनी है, उसमें आपको बीच में सेफ्टी पिन रखनी है और उस सेफ्टी पिन को किससे कनेक्ट कर देना है, दोनों नेल्स से, ठीक है। ये जो आपकी ड्राइंग नेल्स होती हैं उनको आपने इस तरह से कनेक्ट कर दिया, ड्राइंग पिन्स को, ठीक है। अब आपने क्या किया कि यहाँ पर लगा दिया एक वायर, ठीक है, मतलब कि एक टर्मिनल को आप कनेक्ट कर चुके हो। अब नीचे वाले टर्मिनल को कनेक्ट जब तक नहीं करोगे ये ग्लो नहीं करेगा। अब आपको स्विच भी लगाना है तो आप क्या करोगे, स्विच का यहाँ से एक वायर कनेक्ट करोगे, एक वायर यहाँ से कनेक्ट करोगे, इस वायर को नीचे कनेक्ट कर दो और ये वाले वायर को यहाँ पर कनेक्ट कर दो। इस तरह से आप अगर अरेंजमेंट करोगे तो ये जो आपका बल्ब है वो ग्लो करेगा। समझ में आई बात? तो आपसे क्या पूछा था कि complete the drawing to indicate where the free ends of the two wire should be joined to make the bulb glow. अगर हमें इन दोनों वायर्स की बात करें तो कहाँ कहाँ ज्वाइन होना चाहिए, इस वायर को हमें यहाँ कनेक्ट करना पड़ेगा और इस वायर को यहाँ। ऐसा क्यों? क्योंकि इस तरह से हमारा जो सर्किट है वो कंप्लीट हो जाएगा और बैटरी से निकलने वाला जो भी करंट है वो आसानी से इस पूरे सर्किट में फ्लो करेगा। और जब तक कि करंट पूरे सर्किट में फ्लो नहीं करता है तब तक करंट की मदद से कोई भी अप्लायंस नहीं काम कर पाता है। करंट तभी फ्लो करेगा जब सर्किट हमारा पूरा क्लोज्ड हो। आई बात समझ में? चलिए तो इसका आंसर आप किस तरह से दे सकते हैं।
So, to complete the given circuit, the free terminal of the cell should be connected to one end of the switch and the base terminal of the bulb should be connected to the other end of the switch. ठीक है, ये आपका स्विच है, तो स्विच का एक एंड बैटरी के एक एंड से आपको कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो कि ये जो बैटरी का बेस टर्मिनल है, नेगेटिव टर्मिनल है या जो भी टर्मिनल है, इसे आपको एक स्विच के टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा और इसके दूसरे टर्मिनल के साथ आपको बल्ब को कनेक्ट करना पड़ेगा। इस तरीके के अरेंजमेंट के साथ हमारा जो बल्ब है वो ग्लो कर जाएगा। आई बात समझ में? चलो, तो यहाँ पे हमने इस क्वेश्चन को कर लिया है कंप्लीट और आगे पहुँच गए हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर 5। ठीक, यहाँ तक कहानी समझ में आ गई। चलो अब what is the purpose of using an electric switch? Name some electrical gadgets that have switches built into them. अब आपको बताना है कुछ ऐसे इलेक्ट्रिकल गैजेट्स जिनके अंदर स्विच ऑटोमेटिकली उनके अंदर इनबिल्ट होता है। अब इलेक्ट्रिक स्विच का काम क्या है? अब आप कमरे में आए, अंधेरा था, आपको अंधेरा में कुछ दिख नहीं रहा हो, दिख नहीं रहा था, तो आपने क्या किया, स्विच को ऑन कर दिया। स्विच को ऑन करते ही क्या होता है, लाइट ऑन हो जाती है। आपको गर्मी लगती है, आप एक और स्विच ऑन करते हो तो फैन ऑन हो जाता है, टीवी या एसी जो भी आपको चाहिए होता है वो ऑन हो जाता है। अब अगर आपको ज़्यादा ठंडी लग रही है तो आप फैन या एसी को ऑफ करोगे, तो क्या करोगे आप, स्विच को ऑफ करोगे। अब स्विच को ऑन ऑफ करने के कई सारे तरीके हैं। जैसे अगर मुझे फैन को ऑन ऑफ करना होता है तो आजकल तो रिमोट कंट्रोल फैंस भी आ गए हैं, हमें रिमोट के ऑन बटन को या ऑफ बटन को प्रेस करना पड़ता है, या फिर हमारे घर में जो स्विच लगा होता है हम उसको ऑन ऑफ करते हैं। मतलब कि स्विच बेसिकली क्या होता है, स्विच एक डिवाइस होता है जो कि हमारे अप्लायंसेस को ऑन या ऑफ करता है, या अगर हम टेक्निकल टर्म्स में बात करें, मतलब सही सही इसकी टर्म्स में, तो बेसिकली स्विच एक डिवाइस होता है जो कि हमारे इलेक्ट्रिकल सर्किट को ओपन या क्लोज या फिर ब्रेक करने का काम करता है। जब भी ये ऑफ होता है तो ये इलेक्ट्रिक सर्किट को ब्रेक कर देता है। सर्किट के ब्रेक होने का मतलब ये होता है कि अब इलेक्ट्रिक करंट के पास कोई रास्ता नहीं है कि वो आपके फैन या एसी इन सब की तरफ पहुँच पाए। आई बात समझ में? चलिए, तो इलेक्ट्रिक स्विच का तो काम हमने समझ लिया कि ये आपके सर्किट को चालू करेगा या बंद करेगा। अब बात आती है कि इसका आपने इनबिल्ट कहाँ कहाँ देखा होगा, तो हमारे रिमोट में ये इनबिल्ट होता है, और साथ ही साथ आपका मोबाइल फोन, भाई उसमें भी तो स्विच होता है साइड में, ठीक है, जिसकी मदद से आप क्या कर सकते हो, आपके फोन को ऑफ या ऑन कर सकते हो, ठीक है। और कहाँ स्विचेस देखे होंगे तो रिमोट कंट्रोल्स आपके जितने भी आपके, अम, टॉयज होते हैं उनमें भी आपने स्विच को देखा होगा। साथ ही साथ एसी में भी स्विच होता है, सबका एक अपना एक पावर बटन होता है। टेलीविजन के अंदर भी अपना पावर बटन होता है, मतलब कि वो भी एक तरीके से क्या है, स्विच है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जिनकी मदद से हम समझ सकते हैं कि भाई स्विच का काम क्या है।
Electric switch is used to make electric circuit open और क्लोज। ठीक है, क्या करता है इलेक्ट्रिक सर्किट? एक देखिए, इलेक्ट्रिक सर्किट का काम हमें पता है कि ये हमारे अप्लायंसेस को ऑन या ऑफ करेगा, है ना, लेकिन ऑन और ऑफ तो करता है, लेकिन बेसिकली होता क्या है इसके अंदर? इसके अंदर होता है इलेक्ट्रिकल सर्किट। तो बेसिकली स्विच का काम क्या होता है? स्विच का काम होता है इलेक्ट्रिक सर्किट को ओपन करना या फिर क्लोज करना फॉर अ पर्टिकुलर अप्लायंसेस। किसी भी अप्लायंसेस का जो सर्किट होता है उसे ओपन या क्लोज करने का काम इलेक्ट्रिक स्विच करेगा। Hence with the help of a switch we can use an appliances accordingly. ठीक है, हमें जैसा भी हमारे अप्लायंस को यूज करना होता है हमें स्विच की मदद से कर सकते हैं। ठीक है, एंड सम एग्जांपल्स आपसे पूछे थे कि name the some electrical gadgets that have switches built into them, उनके अंदर जिनमें स्विच होता है, तो आपका फोन है, ठीक है, साथ ही साथ आपका एयर कंडीशनर में भी स्विच होता है, टेलीविजन में भी स्विच होता है, मोबाइल फोन में भी स्विच होता है, ये सब आपके एग्जाम्पल्स हैं, टॉयज में भी होता है। Next is question number 6। What the, uh, would the bulb glow after completing the circuit shown in the figure if instead, instead of safety pin we use an eraser? ठीक है, अब ये देखिए ये फिगर है, इसमें क्या लगाया हुआ है, इसमें पहले सेफ्टी पिन है। ठीक है, अब मैंने इसके वायर को कनेक्ट कर दिया, ये जो आपका पहला ही डायग्राम था जो अभी आपने देखा था, यहाँ पर आपने वायर्स को इस तरह से कनेक्ट कर दिया। ठीक है, अब यहाँ पे क्यों करंट आपका बल्ब ग्लो कर रहा था, क्योंकि ये जो बीच में लगी हुई है ये है सेफ्टी पिन। ठीक है, और सेफ्टी पिन क्या होती है, सेफ्टी पिन होती है आपकी कंडक्टर। ठीक है, इसी कारण से करंट क्या हो गया था, इसमें से फ्लो कर गया था। अब मैं यहाँ पे आपको डिजाइन करके बताती हूँ तो आपको ये डायग्राम हमेशा याद रहेगा। ये आपने क्या लगा दी है, यहाँ पर आपने सेल लगा दी है, ठीक है, और ये बीच में हमने क्या किया, हमारी एक सेफ्टी पिन की मदद से हमने एक सर्किट डिजाइन किया। हम्म हम्म तो इस कंडीशन में ये जो आपका सर्किट है वो ऑन हो जाएगा, क्योंकि सेफ्टी पिन क्या है, सेफ्टी पिन है एक कंडक्टर। ठीक है, अब इसकी जगह पर अगर मैं क्या लगा दूं, इसकी जगह पर मैंने यहाँ पर सेल लगाया, ठीक है, और बीच में लगा दिया इरेजर। तो इरेजर किसके बना होता है, रबर का, और रबर क्या होती है, इंसुलेटर। तो जरा आप खुद सोचिए, आप इस तरह से आंसर दे सकते हैं डायग्राम्स बना करके। ठीक है, तो फर्स्ट केस में क्या होगा, फर्स्ट केस जब आपने किसका यूज किया, सेफ्टी पिन का, तो करंट आपका फ्लो करेगा, ठीक है, और दूसरी चीज करंट फ्लो करेगा तो बल्ब हमारा ग्लो करेगा, और जो सर्किट है वो कैसा होगा, क्लोज्ड सर्किट होगा।
ठीक है, आई बात समझ में, है ना। जब आपने सेफ्टी पिन का यूज किया, और जब आपने रबर का यूज किया तो क्या होगा, रबर का यूज करने से करंट आपका नहीं फ्लो करेगा, करंट विल नॉट फ्लो। अब करंट फ्लो नहीं करेगा तो क्या होगा, करंट फ्लो नहीं करेगा तो bulb will not glow, bulb भी ग्लो नहीं करेगा। और साथ ही साथ ये जो आपका सर्किट है वो कैसा हो जाएगा, सर्किट आपका ओपन सर्किट कहलाएगा। ठीक है, इन सारे कारणों से ये जो आपका सर्किट है ये काम नहीं करता है। तो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। इसका आंसर आप क्या दे सकते हो, no since eraser is an insulator so it does not allow to current to pass, hence the bulb will not glow. ठीक है, क्योंकि आपका जो इरेजर है वो क्या है, एक तरीके का इंसुलेटर है, और इंसुलेटर्स के थ्रू जब भी कोई चीज़ पास होती है तो वो करंट को मतलब पास नहीं होने देते, ना हीट को पास होने देते हैं, इसी कारण से बल्ब आपका ग्लो नहीं कर पाएगा। आगे बात समझ में, चलिए तो यहाँ से हमें ये चीज़ क्लियर हो गई है कि भाई रबर इंसुलेटर होती है और इंसुलेटर से कभी भी करंट फ्लो नहीं करता है। ठीक, आ जाते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। So what the bulb glow in the circuit, ठीक है, would the bulb, sorry, would the bulb glow in the circuit shown in the figure. अब देख लेते हैं कि क्या इस कंडीशन में ये जो आपका बल्ब है वो ग्लो करेगा। तो किसी भी सर्किट की अगर अपन बात करें तो क्या जरूरी होता है कि करंट कब उसमें फ्लो करेगा, जब करंट क्लो, मतलब सर्किट जो है आपका वो क्लोज्ड हो। ठीक है, क्या होना चाहिए आपका सर्किट, क्लोज्ड होना चाहिए, या इसको दूसरे वर्ड्स में अपन बोले तो क्लोज्ड लूप होना चाहिए। ठीक है, कुछ इस तरह से, मतलब कि सर्किट में बीच में से कहीं पे भी रास्ता नहीं हो कि आपका करंट को बहने के लिए रास्ता ना मिले। करंट कब बहता है, जब पूरा कंप्लीट इस तरह से डायग्राम होता है। ठीक है, तो अब अपन देख लेते हैं कि भाई ये जो फिगर आपको दिया हुआ है ये कंप्लीट आपका क्लोज्ड सर्किट है या फिर ओपन सर्किट है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे लगाया बल्ब। अब ये बल्ब का ना सिंबल होता है, ये हमने बना दिया। ठीक है, इसके बाद हमने लगा दी यहाँ पर सेल। ठीक है, और ये अब ये देखिए क्या क्या इस तरह से कनेक्शन है, तो जी हाँ इसी तरह से कनेक्शन है जो कि एक क्लोज्ड सर्किट को बता रहा है। दैट मीन्स कि जब करंट बहेगा तो प्रॉपर तरीके से इसमें बहेगा और ये जो आपका बल्ब है वो ग्लो कर जाएगा। ठीक है, तो दैट मीन्स कि इस सर्किट में क्या है कंडीशन है कि बल्ब ग्लो करेगा, तो यस द इलेक्ट्रिक सर्किट क्योंकि is closed so the bulb will glow, क्योंकि इलेक्ट्रिक सर्किट क्लोज्ड है इसलिए बल्ब ग्लो करेगा। अब कई बच्चों को क्या ना कि क्लोज्ड और ओपन ये जो दो वर्ड है इनमें बड़ा कंफ्यूजन लगता है कि मैम ओपन और क्लोज का मतलब क्या होता है। तो सर्किट को क्लोज और ओपन करने का काम कौन करता है, स्विच। ठीक है, अब ये स्विच कैसे करता है, तो भाई देखिए यहाँ पे आपका लगा हुआ है बल्ब, ठीक है, मैंने यहाँ पे बल्ब लगा दिया है, और यहाँ पे लगा हुआ है सेल, और यहाँ पे लगा हुआ है स्विच, ठीक है। स्विच का एक नॉर्मल सिंबल होता है कि इसमें दो डॉट होते हैं और एक इस तरह से दिखाया जाता है। अब ये जब आपका सर्किट क्लोज्ड है, मतलब कि आपका जो स्विच है वो कैसा है, ऐसा है, ठीक है। तो ये सर्किट कैसा है, क्लोज्ड है, और आपका स्विच भी कैसा दिख रहा है, यहाँ पे ऑन दिख रहा है, जो कि इस कंडीशन में है। अब जब अपन बात करें ओपन की, तो ओपन का मतलब क्या होगा, ओपन का मतलब होता है कि आपका स्विच कैसी कंडीशन में है, आपका जो स्विच है वो कुछ ऐसी कंडीशन में है, ठीक है। स्विच जो है वो ऑफ है, इस कारण से ये जो करंट है वो आपका फ्लो नहीं कर पाएगा, इस सर्किट में बकायदा करंट फ्लो करेगा, ठीक है, और बल्ब ग्लो करेगा, इसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा, ठीक है। और इस कंडीशन में जो हमारा सर्किट है वो कैसा दिया हुआ था, इस कंडीशन में जो हमारा सर्किट है वो क्लोज है, मतलब कि आपका करंट आसानी से फ्लो करेगा और आपका बल्ब जो है वो अच्छी तरीके से ग्लो कर जाएगा, ठीक है। चलो तो यहां से इसको खत्म करके पहुंचेंगे क्वेश्चन नंबर 8 पे। Using the conduction tester of an on an object, it was found that the bulb begins to glow. Is that object a conductor or an insulator? Explain. ठीक है, अब हमने एक कंडक्शन टेस्ट, टेस्टर लिया, एक ऑब्जेक्ट के ऊपर उसको चेक किया और वो जो ऑब्जेक्ट था उसके कारण ये जो आपका टेस्टर है उसका बल्ब जो है वो ग्लो कर गया है। अब ये बताइए कि वो जो ऑब्जेक्ट है वो कंडक्टर होगा या इंसुलेटर होगा। अब आपका टेस्टर क्या होता है? टेस्टर एक ऐसी चीज होती है जिसके अंदर ना अधूरा सर्किट बना हुआ होता है, ठीक है। अधूरा सर्किट का मतलब क्या होता है कि उसके सामने की जो निब होती है, अगर आपने उसको कहीं पर लगा दिया तो वो एक कंप्लीट क्लोज्ड सर्किट हो जाएगा और जिसकी वजह से उसमें लगा हुआ जो बल्ब है वो ग्लो कर जाएगा। अब ग्लो कब करेगा? ऑब्वियस सी बात है जब करंट को कंडक्टिंग पाथ मिलेगा। तो कंडक्टिंग पाथ कैसे मिलता है भाई टेस्टर को? कंडक्टिंग पाथ का मतलब क्या होगा कि या तो अपन ने उसको मेटल से कनेक्ट कर दिया हो या फिर किसी कंडक्टर से। तो जब भी आप टेस्टर को किसी कंडक्टर से कनेक्ट करोगे तो वो क्या हो जाएगा, उसका बल्ब जल जाएगा, और जब इंसुलेटर से कनेक्ट करोगे तो बल्ब नहीं ग्लो करेगा, ठीक है। तो कंडक्टर्स कौन-कौन से होते हैं, फिर से दोबारा याद दिला दूं, silver, gold, copper, steel, sea water, तो ये सभी आपके इलेक्ट्रिकल कंडक्टर्स हैं। और insulators rubber, glass, oil, diamond and dry wood, ठीक है। So yes, if the object is good conductor of electricity, then current will pass through the conduction tester and the bulb will glow. ठीक है, आप करके देखिएगा टेस्टर का यूज, ठीक है। कंडक्टर्स के ऊपर अगर आप रख करके देखते हैं, अगर ये अच्छा कंडक्टर है तो वो, उस कंडीशन में जो आपका बल्ब है वो ग्लो करेगा, hence the object will be a conductor of electricity.
और देखिए आपको ये चेक करना है कि कोई ऑब्जेक्ट कंडक्टर होगा या नहीं होगा Electricity का, तो जो आपका कंडक्टर टेस्टर होता है उसकी मदद से टेस्टर आपके घर में होगा, सबके घर में होते हैं Electricity के, क्योंकि पहले तो बहुत सारे हम घर पे काम करते थे ये चेक करने के लिए कि Electricity का सही फ्लो हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, ठीक है। तो टेस्टर कैसा होता है, सामने से उसमें निब होता है और पीछे की तरफ प्लास्टिक कवर होता है और हर जगह प्लास्टिक होता है ताकि आपको कोई शॉक ना लगे। बस आप सामने उसको टच ना करें, ठीक है, वैसे टच भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या करना है, उसको हर एक ऑब्जेक्ट पर, मेटल के, रबर के, प्लास्टिक के, इन सारे ऑब्जेक्ट्स पर आप अलग-अलग टाइम पर रख करके देखिए। अगर बल्ब ग्लो कर रहा है दैट मीन्स कि वो ऑब्जेक्ट जो है वो अच्छा कंडक्टर है Electricity का, सिंपल सी बात है। तो हमने यहाँ से इस क्वेश्चन को समझ भी लिया और एक नई चीज आपको शायद जिनको नहीं पता होगी उनको पता भी चल गई। चलो आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Why should an electrician use rubber gloves while repairing an electrical switch at your home? Explain. अब इलेक्ट्रिकल ग्लोव्स क्यों पहने जाते हैं? अब देखिए कि हम ह्यूमन बॉडी कैसी होती है, ह्यूमन बॉडी जो है वो कंडक्टर होती है, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ ह्यूमन बॉडी मतलब कि जो हमारा शरीर है, हमारी जो बॉडी है वो क्या हो सकती है, वो हो सकती है कंडक्टर, ठीक है। अब जब भी हम किसी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस पर काम कर रहे होते हैं तो हमारे हाथ इस तरह से उस पर लगेंगे, ठीक है। अब भाई इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है, हो सकता है कि करंट अब आपको, आपको भी शॉक लग जाए, तो क्या होगा, जब भी वो वायर्स वगैरह पे काम करते हैं तो डायरेक्ट अगर हाथ से करेंगे तो क्या होगा, क्योंकि ये भी कंडक्टर है और करंट को तो क्या चाहिए, करंट को चाहिए कि जैसे अप्लायंसेस पे हाथ गया तो वो तुरंत ही उसको रास्ता मिल जाएगा और वो उस हाथ के थ्रू क्या करेगा, फ्लो होना शुरू हो जाएगा। अब अगर मैं उस हाथ के ऊपर क्या चढ़ा लूँ, रबर, ठीक है, रबर का कवर कर दूँ, तो क्या होगा कि जैसे मैं उस अप्लायंसेस के ऊपर काम करूँगी तो क्या उसके थ्रू करंट बहेगा? नहीं बहेगा, क्योंकि अब वहाँ पर आ चुका है रबर और रबर के थ्रू कभी भी करंट पास नहीं हो पाता, क्योंकि रबर क्या है, रबर एक इंसुलेटर है। तो भाई जब भी कोई इलेक्ट्रिशियन काम करता है तो वो रबर के हैंड ग्लव्स इसलिए पहनता है क्योंकि जो रबर होती है वो इंसुलेटर होती है, मतलब कि अगर किसी भी Electricity पर वो काम करेगा तो वो करंट जो है वो उस रबर के थ्रू पास नहीं होगी और जो व्यक्ति है, जो ह्यूमन बॉडी है, वो सेफ रहेगी। तो शॉक से बचने के लिए, इलेक्ट्रिक शॉक से बचने के लिए जो इलेक्ट्रिशियंस हैं वो जनरली हैंड ग्लव्स पहनते हैं और साथ ही साथ शूज भी वो रबर के पहनते हैं। आई बात समझ में? चलिए, तो our body is a good conductor of electricity. हमारी बॉडी जो है वो अच्छी कंडक्टर है Electricity की, मतलब कि हमारी बॉडी से जो करंट है वो आसानी से फ्लो कर सकता है।
And rubber is insulator, और रबर क्या होती है, एक इंसुलेटर होती है। During repairing work, if the body comes in contact with the current carrying wire, अब अगर कोई भी रिपेयरिंग वर्क करा जा रहा है, सामने किसी चीज़ का रिपेयर हो रहा है, तो हमारी बॉडी क्या होगी, डायरेक्ट कांटेक्ट में आ जाएगी। अब हमें दो वायर्स को जोड़ना है, डायरेक्टली जोड़ोगे तो क्या होगा, गलती से भी अगर एक आध वायर भी आपकी बॉडी पे टच हो गया तो करंट आपकी बॉडी से चला जाएगा। अब इसीलिए रबर को पहन लेते हैं ताकि कोई भी काम किया जाए तो जो करंट है अगर गलती से हमारी बॉडी पे वो वायर टच भी हो गया तो हम सेफ रहें। वो ग्लव्स ना यहाँ यहाँ तक के होते हैं, थोड़े से बड़े, ठीक है। अब uh, during the repairing work, if the body comes in contact with the current carrying wire, then there will not be any accident as rubber does not allow the passage of current through it. ठीक है, तो इसलिए कोई भी करंट उससे पास नहीं होगा क्योंकि जो रबर है वो करंट को पास ही नहीं होने देगा, वही के वही रहेगा कि भाई तुम वही रुकी रहो, इसकी बॉडी के अंदर से मत जाओ, ठीक है। Hence electrician uses rubber gloves while repairing an electric switch, ठीक है। <clears throat> इसलिए जितने भी इलेक्ट्रिशियंस होते हैं वो जनरली किसका यूज करते हैं, वो जनरली आपके रबर का यूज करते हैं ग्लोव्स में, चाहे वो उनका जो ड्रेस भी होता है वो भी रबर का होता है। कब होता है भाई, हमने तो नहीं देखा। तो जो बड़े-बड़े पावर स्टेशंस पे काम करते हैं ना, जहाँ पे Electricity बनती है या फिर पावर प्लांट पे काम करने वाले लोग, उनका ना एक पर्टिकुलर ड्रेस होता है, हेलमेट लगाते हैं, ग्लोव्स पहनते हैं। इन सबको क्यों किया जाता है, ताकि उनकी जो बॉडी है वो Electricity से सेफ रह सके। अब जब भी आप किसी भी विजिट पे जाओगे ना, देखना चाहोगे कि भाई Electricity बनती कैसे है, तो पहली चीज़ तो आपको एक पर, अ, वहाँ पे परमिशन लेनी पड़ती है और फिर उसके बाद उनके सारे गाइडलाइन को फॉलो करना पड़ता है। जैसे आप देखना चाहते हो कि क्या-क्या चीज़ें लगी होती हैं, तो रबर की चप्पलें पहनना पड़ेगी, रबर के शूज़ पहनना पड़ेंगे, हेलमेट्स पहनना पड़ेंगे। ये सब सेफ्टी के लिए होता है क्योंकि कहीं पर भी अगर कोई ओपन वायर होगा तो आपकी बॉडी को शॉक लग सकता है। तो इन सबसे प्रिकॉशंस के लिए ये सारी चीज़ें की जाती हैं, ठीक है। और इसीलिए उनको मानना चाहिए क्योंकि वो हमारी सेफ्टी के लिए है, ठीक है। चलो अब next is the handles of the tools like screwdrivers and pliers used by the electrician for the repair work usually have the plastic or rubber cover on them. Can you explain why? Again यही क्वेश्चन है कि जितने भी हमारे अप्लायंसेज होते हैं, टूल्स होते हैं इलेक्ट्रिकल्स के, ये जितने भी आपके टूल्स दिख रहे हैं, ठीक है, जैसे कि आपका चाहे हम आ, टेस्टर की बात करें या फिर इस तरह से बहुत सारे टूल्स होते हैं, ठीक है, टेस्टर होता है, आ, उसको इंसुलेशन करने के लिए एक चीज़ होती है, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो स्क्रू ड्राइवर्स होते हैं या फिर इस तरह से अपन को क्लिप के लिए ये चीज़ होती है। तो बहुत सारी चीज़ों में आपने देखा होगा कि पीछे की तरफ इस तरह से रबर ही लगी होती है या प्लास्टिक ही लगी होती है। तो क्यों रबर और प्लास्टिक लगी होती है? इसलिए लगी होती है क्योंकि अभी हमने समझा क्योंकि ये सारी चीज़ें इंसुलेटर्स हैं।
जब भी इनकी मदद से किसी अप्लायंसेस को ठीक किया जाता है तो करंट इनके थ्रू भी पास होता है। जैसे टेस्टर को आप टेस्ट करते हो तो उससे करंट पास होता है, लेकिन ऊपर क्या लगा होता है, जहाँ से आप उसको पकड़ते हो प्लास्टिक लगा होता है या फिर रबर लगा होता है, जिसके कारण आपको कोई भी शॉक नहीं लगता, आप तक करंट नहीं पहुँच पाता है। तो कारण क्या है इसका? तो सिंपल सा वही कारण है, क्योंकि प्लास्टिक और rubber is an insulator which does not allow the electric current to pass through it. Plastic और जो रबर होती है वो इंसुलेटर होती है और ये बिल्कुल भी करंट को अपने में से पास नहीं होने देते। The handles of the tools like the screwdrivers and the pliers used by the electrician for repair having the covering of plastic or rubber so that the electric current may not pass through these tools to the body of the electrician to harm him. ठीक है, तो इसीलिए जितने भी इलेक्ट्रिक टूल्स होते हैं उन सभी के पीछे रबर का या प्लास्टिक का मटेरियल लगा होता है। क्यों लगा होता है? ताकि इनके थ्रू करंट ना जाए, क्योंकि ये इंसुलेटर्स है तो जाएगा भी नहीं, और इलेक्ट्रिशियन की जो लाइफ है वो सेफ हो सके, उनको कोई भी हार्म ना हो। क्लियर हो गया? चलो, तो इस क्वेश्चन के साथ ही हम खत्म करते हैं हमारे इस चैप्टर का NCERT solution. आई होप आपको ये जो सॉल्यूशन है ये समझ में आया होगा। हमने देखिए क्या है कि बहुत सारे चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए हैं। आपको वन बाय वन जैसा जब टाइम मिलता है बैठ करके बस उनको पढ़ना है, देखना है, समझना है, ठीक है। और साथ ही साथ जैसा मैंने आपको समझाया हुआ है कि इसके लिए एक नोटबुक ज़रूर प्रिपेयर करें, और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप वो भी लिख सकते हो। आप प्लेलिस्ट पर कैसे जाओगे? या तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, लेकिन वहाँ पे क्या होगा, आपको सिर्फ साइंस की प्लेलिस्ट मिलेगी। अब आपको पढ़ना है मैथ्स, साइंस भी पढ़ना है, तो ये कैसे पढ़ पाओगे? तो आप जाइए Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट पर। अब यहाँ कैसे जाओगे? तो गूगल पर जाइए, टाइप करिए magnet brains डॉट कॉम। जैसे ही टाइप करते हैं तो एक स्क्रीन इस तरह से ओपन हो जाती है। इस स्क्रीन पर आपको दिख रहे हैं बहुत सारे सब्जेक्ट्स। जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है उस पर वॉच नाउ कर दो। फॉर एग्जाम्पल आपको साइंस ही पढ़ना है, आपने वॉच नाउ किया साइंस बाय सुरभि तिवारी पर। जैसे ही करोगे तो क्या होगा, एक इस तरह से स्क्रीन ओपन हो जाएगी। इस स्क्रीन में आप क्या देखोगे, नीचे की तरफ आपको सारे चैप्टर्स दिख रहे हैं, उन चैप्टर्स का एक एक टॉपिक, एक एक सॉल्यूशन अलग अलग दिया हुआ है। आपको बस उसको क्लिक करना है। जैसे आपको पढ़ना है चैप्टर नंबर वन, इसका पहला टॉपिक पढ़ना है कि फूड क्या है। आपने क्लिक किया, क्लिक करते साथ ही क्या होगा, इस तरह से आपका ये वीडियो ओपन हो जाएगा। इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जब आप पूरा वीडियो देखते हैं ना तो आपको टॉपिक अच्छी तरीके से समझ में आता है। जब आप पूरा वीडियो देख लें, आपको पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें, कमेंट्स करके हमें बताइए और इसे शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ। क्यों शेयर करें ये मैं आपको अभी बताती हूँ।
भाई इसके साथ साथ एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है आपके हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए। अगर जो बच्चे मेरा वीडियो देख रहे हैं वो हिंदी मीडियम से हैं तो उनको मैं बता दूं कि Magnet Brains अब लेकर के आ चुका है Magnet Brains हिंदी। यहाँ पर आपको आपके सारे ही विषय का जो सॉल्यूशन है, सारे विषय का जो डिस्क्रिप्शन है, वो सब कुछ हिंदी में मिलता है। अगेन ये भी हंड्रेड परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो इसे सब्सक्राइब करें। और भाई शेयर करने के लिए इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपके जो Magnet Brains है उस पर हंड्रेड परसेंट फ्री क्लासेस दी जाती हैं किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक। तो जो फ़ायदा आप ले रहे हैं वो दूसरे बच्चों को भी मिले, उनको भी बेनिफिट मिले, वो भी सारी तैयारी कर सके। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो आपके सब्जेक्ट से या क्लास रिलेटेड सारी अपडेट आप तक जल्दी पहुंच जाती है। चलिए अब हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.